नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को glutes की एक्सरसाइज बताऊंगा, यानी कि आप लोगों की हिप्स की चर्बी को कम करके आप लोगों की हिप्स को अच्छा बनाएगा और आ, सुंदर बनाएगा। तो आजकल जो है ट्रेंड है, आप लोगों को पता है बूटी वर्कआउट्स के लिए, तो डिफरेंट टाइप्स के बूटी वर्कआउट्स हैं जो कि ऑलरेडी लोग कर भी रहे हैं, लेकिन टॉप टेन बेस्ट जो एक्सरसाइजेस होती हैं वो आप लोगों को ultimate health and home home remedies provide करने की कोशिश करता है। आज भी मैं आप लोगों को कुछ ऐसी ही glutes एक्सरसाइज बताऊंगा, जैसे कि बैक किक एक एक्सरसाइज है, बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, आप लोग इसको कर सकते हैं अपने glutes को सुंदर बनाने के लिए, मसल्स को मजबूत बनाने के लिए। तो जो glutes की मसल्स होती हैं वो है glutes मीडियस, आप लोग देख रहे हैं, glutes मैक्सिमस आप लोग देख सकते हैं, टेंसर फेसियाइटिस और अडक्टर मैग्नस। और आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जितनी भी मसल्स हैं एक्चुअली में ग्लूट मसल्स हैं और इन पर जो बाहरी फैट है वो रिड्यूस होकर इनको टोन बनाना आप लोगों की जिम्मेदारी है। तो 40 सेकंड के लिए आप लोगों को फर्स्ट एक्सरसाइज करना है। इस एक्सरसाइज में आप लोगों को क्या करना है, एक पैर का घुटना मोड़ते हुए अपने चेस्ट की ओर लेकर जाएं और साथ ही जब आप लोग नीचे की ओर आएं अपने पैर दूसरे पैर को छूने के लिए, तो जो पैर आप लोग घुटना मोड़कर चेस्ट की ओर लेकर जा रहे हैं, जस्ट आप लोग जो है उसको पीछे की ओर लेकर जाए बैक किक की ओर, जब आप लोग नीचे की ओर झुकें। <clears throat> तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। ये आप लोगों के दोनों साइड आप लोगों को करनी है, लेफ्ट लेग के साथ और राइट लेग के साथ। इससे आप लोगों की जो ग्लूट की जो मसल्स है वो आप लोगों की मजबूत बनेगी, टोन्ड बनेगी। इस एक्सरसाइज के कंप्लीट होने के बाद आप लोग जो है 10 सेकंड का रेस्ट लें और इस 10 सेकंड के रेस्ट में आप लोग आराम कर सकते हैं, कुछ भी आप लोग को नहीं करना है। दूसरी एक्सरसाइज की हम बात करते हैं, ये भी 40 सेकंड के लिए आप लोगों को करनी है। तो ऐसे करके 8 एक्सरसाइज मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा। <clears throat> इस एक्सरसाइज में शामिल है देखिए स्क्वाट और साइड लेग किक, ठीक है। तो स्क्वाट आप लोगों को करना है, लेकिन दोनों पैरों के बीच में थे कि देखिए थोड़ा सा गैप होना चाहिए, और जब आप लोग किक लगाएं तो आप लोगों को साइडवेज किक ही लगाना है, यानी कि जब आप लोग खड़े हो जाएं तो आप लोगों को साइडवेज जो है वो किक लगाना है। ये एक्सरसाइज भी आप लोगों को 40 सेकंड्स के लिए करनी है। इसमें आप लोग देखेंगे कि जो ग्लूट की जो मसल्स हैं वो आप लोगों की स्ट्रॉन्ग बनेगी, टोन्ड बनेगी, और सभी वर्कआउट्स जो हैं वो थाई से रिलेटेड भी हैं, तो आप लोगों की थाइस की जो चर्बी है वो भी रिड्यूस हो सकती है। अब बात करते हैं हम लोग रेस्ट की। थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, 40 सेकंड कंप्लीट हो गए हैं। एक एक्सरसाइज के कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को रेस्ट करना चाहिए। एक्सरसाइज नंबर तीसरी, इसमें आप लोगों को एक चेयर की ज़रूरत होगी। दोनों हाथों को, को चेयर पर रख लीजिए। अब एक पैर का घुटना मोड़ते हुए उसको तो आप लोगों को फिक्स रखना है और दूसरे पैर को आप लोग जो है एकदम स्ट्रेट रख लें। अब आप लोगों को क्या करना है, उसको हवा में उठाएं, उस पैर को जो कि स्ट्रेट है उसको आप लोग हवा में उठाएं और फिर ज़मीन पर लेकर आएं। इसमें आप लोग देखिएगा कि आप लोगों का जो अंगूठा है वो ज़मीन से टच होगा, फिर जैसे ही टच होगा तो आप लोगों को ऊपर की ओर लेकर जाना है। तो ये एक्सरसाइज भी आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें भी आप लोगों का ग्लूट जो मसल्स है वो स्ट्रॉन्ग बनेंगी और बाहरी फैट रिड्यूस होगा, जिससे आप लोगों के जो हिप्स हैं वो अच्छे और सुंदर दिख सकते हैं। <clears throat> ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है 40 सेकंड्स के लिए और उसके बाद आप लोग चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज यानी कि एक्सरसाइज नंबर फोर की ओर। इसमें लेटरल वॉक आप लोगों को करनी है और ये भी 40 सेकंड के लिए करनी है। लेकिन इसमें अगर आप लोग फोकस करें तो आप लोगों के पास रिस्ट्रिक्टेड बैंड है, पहली बात। दूसरी बात, आप लोगों के दोनों हाथ जो हैं वो जुड़े हुए हैं। तीसरी बात, आप लोग थोड़े झुके हुए हैं यानी कि स्क्वाट पोजीशन के अंदर है। तो ये तीन स्टेप आप लोगों को करना है। अब आप लोग जो है बैंड को फैलाइए और एक पैर को दूसरे पैर के पास लेकर आइए, फिर से फिर से बैंड को फैलाइए, फिर अपने एक पैर को दूसरे पैर के पास लेकर आइए। इस प्रकार की वो कंप्लीट होती है और 40 सेकंड के लिए वॉक आप लोगों को करनी है। और इसमें भी आप लोग देखिएगा कि सबसे ज़्यादा जो टारगेट मसल्स हैं वो आप लोगों की हेमस्ट्रिंग यानी कि थाइस मसल्स हैं और ग्लूट मसल्स हैं। अब रेस्ट ले लेते हैं 10 सेकंड का और उसके बाद में हम लोग स्टार्ट करते हैं फिफ्थ नंबर एक्सरसाइज। इसमें भी लेटरल वॉक है, लेकिन ये डिफरेंट टाइप्स की लेटरल वॉक है। इसमें आप लोगों को लेफ्ट टू राइट वॉक करना है और थोड़ा सा झुककर वॉक करना है। हाथों की पोजीशन सिमिलरली आप लोगों की पहली एक्सरसाइज की तरह ही रहेगी। पैरों की जो पोजीशन है उसमें आप लोगों का हमेशा पैर जो है वो वाइड ही रहेंगे। पहले वाली में आप लोग देख सकते थे कि एक पैर जो है वो दूसरे पैर के पास आ जाता था, लेकिन इसमें थोड़ा वाइड ही रहेंगे। थोड़ा सा झुकना भी आप लोगों को यानी कि स्क्वाट पोजीशन में भी आप लोगों को रहना है। तो इस एक्सरसाइज को भी आप लोग कितने सेकंड के लिए करें, 40 सेकंड के लिए। इसमें भी आप लोग जो है देखेंगे कि आप लोगों की जो काफ्स मसल्स है वो भी आप लोगों की स्ट्रॉन्ग है, थाइज मसल्स है और आप लोगों की जो ग्लूट मसल्स है वो भी आप लोगों की स्ट्रॉन्ग मसल्स है। <clears throat> तो ये इस प्रकार आप लोगों का वर्कआउट कंप्लीट होता है। अब रेस्ट ले लेते हैं और उसके बाद में नेक्स्ट वर्कआउट चलते हैं नंबर सिक्स एक्सरसाइज यानी कि बॉक्स जंपिंग की ओर। बॉक्स जंपिंग भी आप लोगों को कितने सेकंड के लिए करना है, 40 सेकंड्स के लिए आप लोग बॉक्स जंपिंग करें। इसमें आप लोगों को बॉक्स पर जंप करना है और स्क्वाट करना है, यानी कि बॉक्स पर जंप आप लोग जंप करके बैठे तो आप लोगों को स्क्वाट पोजीशन पे करना है। जैसे ही बॉक्स से नीचे उतरे तो भी आप लोगों को जंप करके ही नीचे उतरना है। ये भी आप लोग जो है अपने ग्लूट मसल्स को टोन्ड बनाने के लिए कर सकते हैं और ये भी आप लोग 40 सेकंड के लिए करेंगे। तो सभी एक्सरसाइज 40 सेकंड की है, बेस्ट 8 एक्सरसाइज हैं। इसे आप लोग सुबह उठकर कर सकते हैं तो आप लोगों को बहुत अधिक फ़ायदा होगा अपने ग्लूट मसल्स के लिए, अपनी हिप्स के लिए। हिप्स में पेन जो है वो जो है कम होने के चांसेस हैं। लेकिन अगर किसी को किसी प्रकार की इंजरी है तो फिजियोथेरेपिस्ट की सलाह ज़रूर लें <clears throat> किसी भी एक्सरसाइज को करने से पहले। रेस्ट कंप्लीट होता है। नंबर सेवन्थ एक्सरसाइज की ओर चलते हैं आप लोग। हाइड्रेंट किक्स है, आप लोगों को पता है।
इसमें क्या होता है, आप लोग टेबल टॉप पोजीशन में आप लोग रहते हैं, दोनों हाथ जो हैं वो आप लोगों के सरफेस पर रहते हैं। अब अपने जो घुटना मुड़ा हुआ है उसको अपनी उसी डायरेक्शन में उठाना है, ठीक है, जैसे कि वीडियो स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इसमें आप लोग देखिए कि वाइड होंगे आप लोगों के हिप्स जो है वो वाइड, यानी हिप ओपनर एक्सरसाइज भी आप लोग इसको बोल सकते हैं। और आप लोगों की जो मसल्स हैं, हिप्स की जो मसल्स हैं, उनका पूरा पूरा वर्कआउट हो रहा है। तो ये भी आप लोग ऐड कर सकते हैं अपने हिप्स का जो चर्बी है, बाहरी जो चर्बी है, सबक्यूटेनियस फैट, विसरल फैट जो है, जो सेलुलाइट के रूप में भी आप लोगों की चर्बी पर जमा हो जाता है, वो भी कम हो जाएगा। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद रेस्ट, और उसके बाद नंबर एट एक्सरसाइज जो कि लास्ट एक्सरसाइज आप लोगों की है। इस एक्सरसाइज को अगर आप लोग ध्यान से देखें तो आप लोग जो हैं टेबल टॉप पोजीशन में हैं और आप लोगों के जो हिप्स हैं वो आप लोगों को जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वैसे ही आप लोगों के बन सकते हैं। तो आप लोगों को अपने एक सर्किल से, एक लेग से पूरा का पूरा हाफ जो सर्किल है वो आप लोगों को बनाना है। लेफ्ट टू राइट आप लोगों को लेग्स जो है वो मूव करने हैं। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। एट एक्सरसाइज कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलिए अपने फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।